सारी दुनिया जानती है कि Dr.Babasahab Ambedkar पुस्तक प्रेमी थे। किताबों पर उनका बहुत अधिक प्रेम था। अपने घर परिवार से अधिक, अपने बाल बच्चों से अधिक वे किताबों पर प्रेम करते थे। इतना ही नहीं, सिर्फ किताबों के लिए उन्होंने घर बनाया जिसका नाम राजगृह था। तमाम दुनिया इस बात को लेकर बाबा साहब की मिसालें देती है कि बाबा साहब किताबों पर कितना प्रेम करते थे। वहीं दूसरी तरफ वही बाबा साहब अंबेडकर 25 दिसंबर 1927 को एक किताब जलाते हैं। इतना पुस्तक प्रेमी व्यक्ति कैसे क्या किसी किताब को जला सकता है? इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर चर्चाएं चल रही हैं, बवाल भी हो रहा है। बाबा साहब अंबेडकर ने आखिर ऐसी कौन सी किताब जलाई, आखिर क्या था उस किताब में और क्यों जलाई बाबा साहब अंबेडकर ने इस किताब को? क्या नाम था उस किताब का? उस किताब का नाम था मनुस्मृति। मनुस्मृति को Dr.Babasahab Ambedkar 25 दिसंबर को 1927 को जलाते हैं। उनका यह मानना था कि मनुस्मृति जो किताब है यह सिर्फ किताब नहीं, यह ग्रंथ नहीं, बल्कि यह काला कानून है। इस किताब के अंदर ब्राह्मण जो अपने आप को द्विज कहता है, अपने आप को पवित्र कहता है, अपने आप को विप्र कहता है, उस ब्राह्मण की श्रेष्ठता का ये किताब है, उनके गुण गौरव करने वाली ये किताब है। वही दूसरी तरफ इस देश के बहुजन समाज जो कि 85% है, आज जिसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के नाम से संबोधा जाता है, उन लोगों के दुखों का कारण, उन लोगों के गुलामी का कारण अगर कोई है तो वो मनुस्मृति है। मनुस्मृति ने यह बताया कि इस देश के S C, S T, O B C किस प्रकार नीच है, किस प्रकार निकृष्ट है, और इसीलिए बाबा साहब अंबेडकर इस किताब को जलाते हैं। इस किताब ने बताया कि चार वर्ण होंगे और चार वर्णों की व्यवस्था होगी और इस चार वर्णों की व्यवस्था के अनुसार इस देश का शूद्र अतिशूद्र कभी भी राजा नहीं बन सकता। इस देश का शूद्र अतिशूद्र और आदिवासी शिक्षा ग्रहण नहीं कर सकता, उसे पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं है। मनुस्मृति ने बताया कि इस देश के अंदर S C, S T, O B C राजपाट नहीं कर सकता, शस्त्र धारण नहीं कर सकता, लड़ाई लड़ नहीं सकता अपने हक अधिकारों की। मनुस्मृति ने बताया इस देश के अंदर S C, S T, O B C धन संचय नहीं कर सकता, वो संपत्ति नहीं बना सकता, क्योंकि अगर S C, S T, O B C में किसी ने भी धन संचय किया तो वह ब्राह्मणों के लिए पीड़ादायक होता है, ब्राह्मणों के लिए बाधा उत्पन्न करता है। इस प्रकार मनुस्मृति ने कई नियम बताए, जिसमें खासकर महिलाओं की गुलामी का भी जो जड़ है वो मनुस्मृति के अंदर है। मनुस्मृति ने महिलाओं को वेद अध्ययन पाप बताया है। मनुस्मृति ने महिलाओं को बताया नहीं कि वो कहाँ से पैदा हुई। जिस प्रकार ब्रह्मा के मुख से ब्राह्मण, भुजा से भुजा से क्षत्रिय, नाभि से वैश्य और पैरों से शूद्र, लेकिन महिला कहाँ से उत्पन्न हुई ये मनुस्मृति ने नहीं बताया। मनुस्मृति ने ये बताया कि जो महिला है वो कभी भी स्वतंत्र नहीं होनी चाहिए। मनुस्मृति ने बताया कि महिला ने कभी भी धन इकट्ठा नहीं करना चाहिए। महिला हमेशा ही वो अपने कभी पिता के अधीन होनी चाहिए तो या कभी वो अपने पति के अधीन होनी चाहिए, और मृत्यु के करीब वो चलती है तो वो अपने बेटे के अधीन उसके उसके अधीन रहनी चाहिए, लेकिन वो कभी भी अकेली नहीं रहना चाहिए। मनुस्मृति ने बताया कि महिला उल्टा होती है। मनुस्मृति ने बताया कि महिला जो है वो चरित्रहीन होती है, और इस प्रकार महिलाओं के साथ आ, महिलाओं को लेकर मनुस्मृति ने जिस प्रकार के कथन किए, अपमानजनक कथन किए, इन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए बाबा साहब अंबेडकर इन्होंने मनुस्मृति का दहन किया। मनुस्मृति ने बताया कि शूद्रों के नाम अपमानजनक होने चाहिए, गुलामी का प्रतीक उनके नामों से छलकना चाहिए। वही मनुस्मृति ने यह भी बताया कि ब्राह्मणों के नाम कैसे हो। मनुस्मृति ने बताया कि क्षत्रियों के नाम बलशाली होने चाहिए, जहां से शूरवीर और पराक्रम दिखे। मनुस्मृति ने बताया कि वैश्यों के नाम ऐसे हो जिसमें से धन जिसमें धन संपत्ति और समृद्धि हो, ऐसे नाम नाम होने चाहिए। ब्राह्मणों के नाम भगवान से मेल खाने चाहिए, वही शूद्रों के नाम अपमानजनक होने चाहिए। मनुस्मृति का ये भी कहना है कि अगर शूद्र राजा बन जाता है तो ब्राह्मणों ने उस देश में नहीं रहना चाहिए, इसीलिए ब्राह्मणों ने शूद्र को राजा ही नहीं बनने देना चाहिए। इतना ही नहीं, मनुस्मृति का ये भी कहना है कि अगर शूद्र राजा के साथ एक आसन पर बैठ जाए तो राजा का यह काम है कि शूद्र की जो पीठ है उसे गरम तवे से लदवा लदवा दिया जाए और साथ ही उसे गांव से निष्कासित कर दिया जाए। इस प्रकार की बातें जो है ये आप सुन रहे हैं, ये मनुस्मृति कह रही है और हम मनुस्मृति से कुछ बातें निकाल कर आपको बता रहे हैं। अगर आप पढ़ते हैं इसे तो आपको और भी बातें समझ में आएगी। तो इन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए बाबा साहब अंबेडकर ने बड़ा फैसला लिया और उन्होंने इस प्रकार के धर्म ग्रंथ को ही जला दिया। और भी कुछ खास बातें हैं जिसे मैं चाहूंगी कि आपको बता दूं, तो जिसमें कि स्त्रियों को लेकर मनुस्मृति का ये कहना है कि स्त्री ने अगर वेद पढ़ लिया, वेद का अध्ययन कर लिया तो वो पाप की भागीदार है। और इतना ही नहीं, जिस प्रकार असत्य जितना अशुद्ध है, असत्य जितना घिनौना है, उस प्रकार से महिला भी हो हो जाती है, उसकी स्थिति भी वैसी ही हो जाती है। अतिथि के रूप में अगर वैश्या मतलब महिला वैश्या अगर आ जाती है या फिर शूद्र अतिशूद्र अतिथि के रूप में आ जाए तो ब्राह्मणों ने अपने नौकर के साथ उनको बिठाकर आदर उन नौकर के साथ बिठाकर नौकरों की तरह उनके साथ व्यवहार करनी चाहिए। शूद्रों को बुद्धि नहीं देनी चाहिए, ऐसा भी मनुस्मृति कहती है। इतना ही नहीं, मनुस्मृति का यह भी कहना है कि जो दस दस वर्ष ब्राह्मण को नब्बे वर्ष का क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र पिता समान समझकर उसे प्रणाम करें। अगर जो ब्राह्मण है वो दस वर्ष का भी हो तो उसे शूद्रों ने, चाहे फिर वो उम्र में कितना भी बड़ा क्यों ना हो, उसने उसे अभिवादन करना चाहिए, उसे प्रणाम करना चाहिए। तो इस प्रकार मनुस्मृति जो है जाति का नाम लेकर भी अपमानित करती है, जैसे कि चांडालों की संगत नहीं करने की बात भी मनुस्मृति कह रही है। चांडाल जो कम्युनिटी है वो शेड्यूल कास्ट में आती है। धोबी धोबी कम्युनिटी जो कहीं कहीं पर शेड्यूल कास्ट में आती है, कहीं कहीं पर ओबीसी में आती है, उनकी संगत नहीं करना चाहिए, यह भी बता रही हैं। इतना ही नहीं, लोहार, निषाद, नट, गायक, इनके अतिरिक्त सुनार और शस्त्र बेचने वाले, इन लोगों को कभी भोजन नहीं कराना चाहिए, ये भी मनुस्मृति बताती है। मनुस्मृति का यह भी कहना है कि जिस प्रकार शास्त्र विधि से स्थापित अग्नि और सामान्य अग्नि दोनों ही श्रेष्ठ है, उसी प्रकार ब्राह्मण चाहे वह मूर्ख हो या विद्वान हो, दोनों ही रूप में वो श्रेष्ठ देवता है। देखिए, इस प्रकार बाबा साहब का यही कहना था कि यह जो यह जो किताब है वो किताब नहीं है, ये गौरव ग्रंथ है ब्राह्मणों का। और ये इस इस देश के S C S T O B C जो जिसे शूद्र अतिशूद्र कहा जाता था, उन लोगों की, की नीचता को लेकर नियम कायदे कानून, जिसे ब्राह्मण पीनल कोड भी कहते हैं, वो इस किताब के अंदर रहा। और इस अपमानजनक, जहाँ पर मानवतावाद को कोई कोई जगह नहीं, जहाँ पर इंसानियत को कोई जगह नहीं, जहाँ पर महिलाओं को कोई जगह नहीं, ऐसी किताब को Dr.Babasahab Ambedkar जलाते हैं। और रायगढ़ के नीचे जहाँ पर छत्रपति शिवाजी महाराज का स्टैचू है, शिवाजी महाराज का किला है, उस किले के ठीक नीचे बाबा साहब 25 दिसंबर 1927 को जलाते हैं। इसके पीछे भी एक ऐतिहासिक कारण यह बताया जाता है। तमाम इतिहासकारों का यह कहना है कि बाबा साहब इस किताब को उसी जगह इसलिए जलाते हैं क्योंकि जिस मनुस्मृति ने कहा कि शूद्र राजा नहीं बन सकता, शूद्र राजपाट नहीं कर सकता, शूद्र अध्ययन नहीं कर सकता, ऐसा इस तमाम मनुस्मृति के नियमों को तोड़ने का काम, इस मनुस्मृति को छलनी करने का काम छत्रपति शिवाजी महाराज ने किया। और इसीलिए छत्रपति शिवाजी महाराज को इस देश के सवर्णों ने उन्हें जहर देकर मार दिया। इसका बदला बाबा साहब अंबेडकर लेना चाहते थे कि जिस छत्रपति शिवाजी महाराज को न्यायप्रिय राजा के तौर पर देखा जाता था, महिलाओं के सम्मान के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज को पहचाना जाता था और समतामूलक समाज के निर्माण निर्माता के रूप में शिवाजी महाराज को देखा जाता था, तो उनको उनका अपमान, उनका, उनको, उनकी जान जो है वो मनुस्मृति की वजह से ली जाती है। तो बाबा साहब का ये कहना रहा कि ऐसे में हम उस मनुस्मृति का दहन करेंगे जिन्होंने हमारे राजा का अपमान किया। तो इस प्रकार की एक जो इतिहासकार है इस प्रकार की बातें भी बताते हैं और बाबा साहब का इंटेंशन भी बताते हैं। और इन तमाम घटनाओं को, इन तमाम बातों को अगर आप समझते हैं तो ऐसे में आपको यह समझ गया होगा कि बाबा साहब अंबेडकर इन्होंने मनुस्मृति क्यों जलाई। बाबा साहब अंबेडकर ने मनुस्मृति जलाकर इस देश के महिलाओं को ही नहीं, इस देश के S C S T O B C को भी स्वतंत्र किया, आज़ाद कराया, भारत का संविधान देकर इस देश के जो इस देश के नागरिक बनाया और उन्हें सम्मान दिया है। इस संदर्भ में आपका क्या ख्याल है, आप क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बने रहे the thing पर।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।